अगर आप पी SSB इंटर्व्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट हुए हैं और बहुत जल्दा आप अपना SSB इंटर्व्यू देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये वीडियो आपको बताएगा कि Day 1 में जो टेस्ट होते हैं उनमें किस तरह से आपको अपना अप्रोच रखना चाहिए युज्वली जो कांडिडेट्स हैं उनसे ऐसी क्या गलती हो जाती है जिसकी वज़े से वो स्क्रीन नहीं हो पाते हैं और बहुत सारे ऐसी कांडिडेट्स हैं जो कई बार अपना अटेंट दे चुके हैं ले तो युज्वली बहुत कॉमन है हम सब जानते हैं स्टेज वन में कि PPDT टेस्ट क्या होता है GD टेस्ट क्या होता है OIR, OLQ टेस्ट क्या होता है इस सेशन में हम जानेंगे हर एक टेस्ट का सिलिबस हर एक टेस्ट को हम कैसे बहुत अच्छे से अप्रोच कर सकते हैं ता कि हम इसने भी doubts and queries होते हैं या आपने जिन भी candidate से सुना होगा OIR की importance, OLQ की importance, PPDT की importance, इनकी marking कैसी होती है, यह सब यानि एक complete package जो है day 1 का वो आज हम यहाँ पर discuss करने जा रहे हैं, तो आईए शुरू करते हैं, सबसे पहले अगर मैं day 1 SSB के बारे में बात करूँ, तो day 1 आपको जो मैं already एक brief session बना के रखा हुआ है, इस video के description में मैं उसका link भी जरूर शेयर कर दूँगी, या फिर आप वैसे भी YouTube government channel trackers को search out करके SSB documents checklist कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद, जैसे ही आपका document verify हो जाता है, आप जाते हैं अपने first stage की तरफ, जो की होता है OIR and OLQ test, तो आप सभी candidates क एक बड़ी से hall में बिठाया जाता है, जहां पे दोनों test की briefing आपको बताई जाते है, कि stage 1 में किस तरह से आपकी testing होगी, किस तरह से आपका पूरा-पूरा stage 1 का procedure चलने वाला है, तो आप detail में discuss करेंगे OIR and OLQ test, so there will be one officer जो आपको सारी details वैसे ही selection center पे बता देगा, बट यहां पे OIR, OLQ के syllabus को जानेंगे, कैसे हम अपना OIR, OLQ अच्छा कर सकते हैं, और जितने भी हमने doubts या queries OIR, OLQ test से related सुने होगी, वो इस session में आपके जरूर clear हो जाएंगे, तो यह रहा आपका OIR, OLQ test, यह दो different test है, OIR and OLQ जिसमें verbal and non-verbal test आपके होते हैं, ठीक है, यह दोनो test 15-17 minute के होते हैं, और इसमें आपको solve करने के लिए मिलते हैं, पचास questions, यह दोनों test में यह common है, verbal test में अगर मैं बात करूँ कि किस तरह की questions आते हैं, तो इसमें आपके figures, analogies, figure metrics, locating hidden figures, odd one out, classification of data, paper cutting, problems, problem on cubes, dice, patterns and special ability से related questions आते हैं, वहीं अगर मैं non-verbal की बात करूँ, तो non-verbal में जैसे आपका series related question आ सकता है, चाहे वो alphabet series हो या numerical series हो, दो नहीं possible है, blood relation से related question आ सकता है, taller and shorter related problems आ सकती है, vein diagram के questions हो सकते हैं, jumbled words हो सकते हैं, jumbled sentences भी हो सकते हैं, times coding decoding होती है, one word substitution हो सकता है, rank को लेके problems हो सकती है, interchanging of those signs, याने आपका plus minus और इनको interchange करके, जो problem होती इस तरह से creation हो सकता, mathematical equation का, identification of letters and reconstruction of the complete test, तो इसमें जो marking होती है, depending upon आप किस तरह से अपने 50 questions को attempt करते हैं, इसमें आपकी marking होती है, अगर आपका OIR 1 आता है, तो that is outstanding, which is 40 plus marks, OIR 2 is excellent, 3 is above average, 4 is average, 5 is below average, तो here आपको ये कोशिश करने हैं, कि आप at least अपना OIR 1 जरूर लेके आएं, अगर 1 नहीं, तो OIR 1 से 2 के ratio के बीच में रहना है, In case, अगर आपका OIR 2 आता है, तो सारा जो वजन है basically, सारा जो approach और आपको जो 100% dedication देना होगा, वो देना होगा आपको अपने PPDT and GDP, ठीक है, तो बहुत सारे candidates को ये लगता है, कि OIR की कोई अपनी importance नहीं होती है, merit में नहीं जुडता है, OIR check भी नहीं होते हैं, बहुत सारे में साफने सुनोंगे, बहुत कुछ available है, आपके friends के through, आप social media पे देखो, अगर मैं बात बताओ, so OIR की अपनी बहुत जादा importance होती है, और ये major factor प्ले करता है, आपके screening process में, so make sure आपका जो approach, आपकी जो preparation हो, उसमें आप OIR 1 से लेके OIR 2 के बीच में ही fall करें, याने outstanding and excellent मे होना है, क्योंकि यहाँ पे जब screening के लिए candidates आते हैं, तब आप देखते हैं कि more than 350, 300 plus के आसपास candidates आते हैं, जिसमें से जो selection ratio होता है, वो almost 20 to 25 candidates maximum जाता है, चीक है, girls के case में थोड़ा सा increase हो जाता है, but boys के case में it remains very low, so मैं आपको बतारहें कि screening that is why is a very difficult process, और यहाँ पे आपक आपको बिलकुल भी risk नहीं लेना चाहिए, और 100 का आपको अपना 200% यहाँ पे best perform करना देना चाहिए, और गलती की तो कोई भी गुंजाश यहाँ पे नहीं रखना चाहिए, आपको इतने अच्छे से अपनी preparation करनी होती है, because यहाँ आपको seconds and minutes में opportunity मिलती है, अपने आपको प्रूफ करने के लिए, ठीक है, चाहिए वो आपके test की बात हो, PPDT की बात हो, या GD की बात हो, अब मैं आपको questions बता देतु हूँ, कि किस तरह के basic questions पूछे जाते है, verbal, non-verbal, donor, जैसे मैंने बूला figure related questions आते है, तो यह देखी, एक dice related question है, इसी तरह figures आजाएंगे, जहाँ आपको pattern identify करके बताना है, कि next figure में क्या pattern आएगा, ठीक है, इस तरह से questions आजाएंगे, यह dice related questions आगया, जिसमें आपको sets बताने है, उसके बाद यहाँ पे आप देखे, smallest number को arrange करना है, यहाँ पे, यह coding decoding से related question आगया, again यह pattern series से related question आया है, यहाँ smallest number आपको इसमें से identify करना है उसका last digit, कुछ आपको sentences के form में basic verbal questions जिस तरह से आते हैं, जैसे milky way is a galaxy from which we get milk penetrains, तो whether it is true, false, यह basic आपका aptitude है, क्या आपको milky way जो हमारी galaxy उसके बारे में जानकारी है या ने, तो इस तरह के भी questions आपसे पूछे जा सकते हैं, तो अगर मैं बात करूं कि OIR किस तरह का आते तो usually जो आपको non-verbal या verbal या जिसे हम कहते है reasoning, reasoning की preparation नहीं है, reasoning का syllabus is totally different, यह basic aptitude test होता है, जिसमें आपका general level से लेके, general aptitude से लेके, कुछ आपके logical thinking solutions को check किया जाता है, कि whether आप इसको solve कर पा रहेंगे, नहीं, आपकी understanding किस तरीके से, ठीक है, इस तरह की questions के मैंने आपको example द जाते हैं, सो जहां पे basic आपका aptitude test होता है, अब अपने PPDT, OIR, OLQ को अच्छे से कैसे कर सकते हैं, इसके बार में जानते हैं, सो कैसे आप अच्छा score कर सकते हैं, सबसे पहले तो आप अपने आपको most important is, अपने आपको comfortable career with all the writing materials and comfortable हो के अराम से बैठे हैं, जैसे बहुत सार OLQ तुरंत के लग जाएगा, ठीक है, किसी ने कुछ भी बोला हो, जब आप अपने examination center जा रहे हो, be very comfortable, be very calm and composite, next important thing is, जब भी आपका briefing officer आपको test में ब्रीफ कर रहा हो, उसकी सारी बाते जब आप ध्यान से सुनेंगे तो automatically आपका focus वहां पे हो जाएगा, and जितने भी disrespective, जो distracting thoughts हैं basically, जो आपको इधर उधर divert करेंगे, वो यहां से खतम हो जाएगे, next is, जब officer आपको brief करेगा, तो वो आपको एक practice test and answer board पे भी बताएगा, जो projecting screen होगी, वहां पे एक आपको sample, example भी दिखाया जाएगा, कि किस तरह से आपको अपना test solve करना है, जब actual test start होगा, तो जिन candidates को और भी doubts हैं, वो भी वहां पे जाके clear हो जाएगे, तो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नहीं बता जाएगा, आपको वहां पे अच्छे से brief किया जाएगा, जब आप अपना test start करते हैं, माल नीचे कोई ऐसी problem आपके सामने आगे, जिसको आप समझ नहीं पा रहे हैं, जो आपको पता नहीं चल रहा है, so the best part is कि skip करिए questions को, and एक question पर जादा time मत दीजे, because ऐसा होता है कि time खत्म हो जाता है, candidates को बात के questions आते हैं, बट वहां तक पहुँच ही नहीं पाते हैं, so जादा एक question के पीछे time waste नहीं करना है, and maximum number of questions को attempt करने की कोशिश के लिए, because इसमे कोई negative marking नहीं होती, तो जितने जादा आप questions attempt करते हैं, उतनी जादा आपकी probability बढ़ती है, कि आप higher score करेंगे, and rank 1 and rank 2, which is outstanding and excellent OIR ranking में, आप stand out करेंगे, and last but not the least is most important thing, अगर आप बिना practice किये जाएंगे, और आपको लगता है कि आप OIR, OLQ test में अच्छा perform कर सकते हैं, so it is one of the very biggest myth, जो candidates को लगता है कि हमारी reasoning ability बहुत अच्छी है, या basic reasoning को questions आएंगे, हम तो solve कर देंगे, trust me guys, जब हम under pressure बैठते हैं, बहाँ पर examination में, and जब इतने सारे candidates के साथ fight कर रहे होते हैं, easy easy questions भी हम गलत करके आते हैं, और हमें लगता हमने OIR अपना बहुत अच्छा किया है, but actually maximum mistakes आपकी OIR टेस्ट में निकलती है, so यहाँ पर एक तो over confident का factor आजाता है, plus जब time का pressure होता है, तो automatically गलत चीज़े भी सही हो जाती है, so इसलिए आपको with time जो है practice करने की बहुत ज़ादा ज़रूरत है, next आज आते हैं आपके PPDT and GDP, now PPDT and GDP में again क्या होगा, briefing officer आपको brief करेग दुबारा जब आपको settle down करेगा, and screen पे आपको सारे instructions भी display होते रहेंगे, तो screen पे basically इस तरह की एक sheet आएगी, जिससे वो आपको explain करेगा, इस screen में आपको focus करना है, अपने characters के उपर, याने M से male, P is neutral and F से female, उनकी age groups लिखना है, and उनका mood लिखना है, साथ ही आपको लिखना है, आपकी story का action क्या है, and आपकी story को minimum 100 से 120 words में, जो है, इसे describe करना है, अब आपकी story होगी, तीन चीज़ों के बीच में, कि basically इसमें पहले क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ कि ये present situation आई, अभी क्या हो रहा है, और आगे क्या होगा, ठीक है, अब picture जो होते है, that is, बहुत ही hazy हो तो किसी को कुछ observe हो सकता है, किसी को कुछ perceive हो सकता है, तो इसमें गलत सही जैसी कोई चीज़ नहीं होती, but focus आपको ये करना होता है, कि आपको अपनी picture का background, and isकी number of characters पे, focus करना होता है, and किसी भी, एक particular character को, अपना hero बनाना होता है, and then you need to start your story, ठीक है, तो tips PPDT के लिए, अ जब भी आपका briefing officer आपको brief कर रहा होता है तो उसके instructions को ज्यान से सुने and बहुत सारे candidates यह mistake करते कि हम पहले से बनी-बनाई stories लेके जाते हैं भी आप बुक्स में से पढ़ के stories लेके जाते हैं and they write the same thing irrespective of matching picture काई बार ऐसे हुए हैं यानि जबर दस्ती picture में आपने story paste करने की कोशिश किया है don't write that जैसे ही आप क्योंकि these officers are assisting the students with more than 15 plus 20 plus years of experience तो जैसे आप किसी भी book की story बोलते हैं उन्हें पदा चल जाता है that it is a preconceived story and इसलिए candidates को लगता है कि हमारा screening test यह नहींगा तो जब तक आप real, logical, approachable नहीं रहेंगे तब तक आप screening नहीं हो सकते अगर आप preconceived stories लेके जाएंगे तो दूसरी कलती आप यह करते हैं कि impractical stories लिखते हैं impractical stories से मतलब है जैसे बहुत सारे students जो है like मेरे सामने भी जब मैं बैच में गई थी तो मेरे सामने भी बहुत सारे candidates ऐसे थे जिन्होंने you know bridges बना दिये, sea के उपर bridges बना दिये then यहां से sky तक bridges बना दिये तो इस तरह की impractical, illogical stories अगर आप बोलते हैं तो don't expect that you'll be getting screened in तो आपकी सारी logical, nature based होनी चाहिए, logical होनी चाहिए and वो आप कर सके ऐसी होनी चाहिए, आपके approach के भी बाहर नहीं होनी चाहिए next is, बहुत सारे students को यह लगता है कि हम positive stories लिखेंगे तो हम recommend हो जाएंगे, ऐसा नहीं है अगर आपको negative picture दिखाई जाती है तो आपको story उस तरह से negative way में start करनी होती है but definitely आप उसका outcome positive कर सकते है ठीक है, बहुत सारे candidates, मैंने बोला ना कि मेरे बहुत सारे students जाते रहते हैं plus मेरे batches में भी, यही myth क्योंकि चलता रहा है तो story complete negative है, picture complete negative है but still उसको you know, बता दिया गए कि anniversary मनाई जा रही है, both day मनाई जा रही है friends के साथ celebration हो रहा है so this is wrong, वहाँ पर आपका perception गलत हो गया इसका मतलब यह है कि again आपकी यह अपनी thinking नहीं है आपकी यह अपनी reality नहीं है so यह जो purpose है negative story का यह assessors चेक करना चाहते हैं आपकी negative trait में that when you are negative उस case में उस situation में आप कैसे react करते हैं next important thing is organizing ability जब भी आप अपनी story लिखें, एक decent manner में लिखना चाहिए कि story जैसे लगना चाहिए, ठीके एक-एक step wise होता है ऐसा नहीं कि पहले आपने कुछ और लिख दिया फिर आप, you know, starting of story लेकर आप, फिर middle पॉइंट नीचे लेकर आप इस तरह से कोई करना है आपको अपनी story जो है वो logical way में एक logical order में रखनी है ताकि वो complete एक अच्छी सी story sequence में लगे next is वैसे भी जब आप अपनी thoughts and ideas को put up करते हैं बहुत सारे candidates अपनी PPDT sheet को बहुत ही untidy करते हैं don't do that जितना जहता आप neat and clean रहेंगे न वो भी एक अच्छा represent करता है आपकी psychology के बारे में ये बहुत कम लूग जानते है आपकी writing, आपका neatness, आपका way of presentation it also depicts about your personality and traits कि yes, आपके thoughts clear है, आपका vision clear है and आपको total idea है, आपको पता है कि what decisions you need to make तो it is also a very important factors which most of us actually deny next and the last important thing is कि जब आपको instructions मलते हैं आपके assessors से यानि जब बोल दिया जाए कि story अब आपको start करनी है, story आपको end करनी है तो always listen them, never ever write pre-consume stories जैसे मैंने बताया और coaching अगर आपने ली है या कहीं से आपने you know, अपने किसी experience candidates का या friend का या senior का experience लिया हुआ है, तो उस experience को अपने उपर rely मत कर ये because आपके साथ situation different होगी, आपका अपना vision different है, आपका अपना background different है, आपके अपने thoughts different होगे so does not matter कि आपके group में screening candidate बेठा है, conference out candidate बेठा है या recommended candidate बेठा है या कोई trained candidate coaching लेके बेठा हुआ है, does not, अगर आपने अपनी self preparation अच्छी की है और अगर आपने अपना best दिया है, तो you will definitely get screened in, irrespective of कि आपके batch में कोई recommended है, किसीने coaching ली है, किसीने कुछ भी किया हो अगर आप एक right guidance लेके जाएंगे, अच्छे से अपना perform करेंगे, अपना 100% देंगे, तो irrespective of 20, 30, 40, कितनी screening हो रहे हैं, आप जरूर recommend होंगे यह ऐसा लगता है कि वहाँ पे, you know, सिर्फ 20 candidates recommend होते है, 25 candidates recommend होते हैं, trust me, अगर आपने अच्छा किया है, तो irrespective of the number, आप जरूर recommend होंगे, screen 1 clear कर लेंगे, अराम से, ठीक है अब जब आपकी PPDT हो जाती है, आज आते हैं, group discussion and narration पे, ठीक है, group discussion and narration पे, जब आपके assisting officers आपके सामने बैठते हैं, तो usually आपको इस तरह के semi circle में, group में बिठाया जाता है, इसमें आपको करना क्या है, कि सबसे पहले आपको, आपका power of expression is very much important, the way you speak without stammering and stuttering, तो basically इसमें च express कर पाते हैं and for this you actually require a lot of practice because अगर आप खुद try करेंगे बोलने के लिए, आप शिशे में खड़े हो के बोलिये, एक मिनट तक कोशिश करके बोलिये, आप देखे, आप उसमें maximum number of times, आप जो है, वो stammer करेंगे, या you'll be babbling basically, आप fumble करेंगे, तो ये चीज़े नहीं होने चाह होती है, उनको भी लगते है कि हमें एक मिनट तक बिना stammer किया या बिना जो है वो fumble के बोल सकते हैं but actually जब आप बोलने आते हों जब इस तरह का pressure होता है, जब आप दूसरों की स्टोरी सुनते हैं उसके बाद आपको अपनी स्टोरी नारेट करने हो, that is one of the most difficult parts psychologically also and here बहुत जब instructions दे जाते हैं कि आपको किस तरह से अपनी स्टोरी नारेट करने क्योंकि हर SSR का अपना perception अपना view होता है, तो वो जो instructions आपको देते हैं कि आपको अपनी स्टोरी किस तरह से नारेट करने, अगर वो कहते हैं आपको wish करके start करने, wish करके start करे, अगर वो बोलते हैं आपक तो कभी कभी जितनी बड़ी हम स्टोरी लिखते हैं, तो कोशिश करिए कि उस स्टोरी में से भी और उसको क्रिस्प करिए, and to the point, major points आप अपनी स्टोरी बोलिए, so that आपका वो एक मिनिट में स्टोरी कम्प्लीट हो जाए, ठीक है, and अगर आपको टाइम बढ़ा दिया जाता है आपका टाइम या आपका टाइम कम कर दिया जाता है, तो it does not mean कि आपकी स्टोरी जो है interesting नहीं है या यह एक positive sign नहीं है, it totally depends upon the time, the current situation, next important thing that you can do is, without fumbling and writing a good story with good thought, आपका own vision, आपका own perception and fluency improve करने के लिए, आपको अपनी speech, आपको अपनी story everyday लिखनी है, and with time, अप जब तक आप practice नहीं करेंगे, you cannot clear screen in, आप coaching ले दीजे, आप कुछ भी कर लीजे, nobody can help you out, make sure and mark my words, यह actual, मैं आपको feedback बता रहे हूं, जब तक आप खुद से नहीं करेंगे, आप PPDT and stage 1 अपना clear नहीं कर सकते हैं, ठीक है, power of expression यह नहीं कहता कि आपको English में ही बोलना है, युश्वली जो preferred language है वो English है, यह भी question आते है candidate से, कि हम Hindi में बोल सकते हैं कि नहीं, तो अगर आपका background ऐसा रहा है कि अगर आप Hindi medium से हैं, तो definitely आप Hindi में भी बोल सकते हैं, या English में बोलते बोलते, अगर आप कहीं फर्स गए हैं और आपको कोई word नहीं आ रहा है, तो उस word को आप Hindi में बोलके दुबारा से आप English बोलना शुरू कर दीचिए, ठीक है, good narration is basically जिसमें आपका body language भी positive होना चाहिए, तो back आपकी straight हो, postures आपके good हो, hand movements बहुत ज्यादा नहीं होने चाहिए, and the instructions उन्होंने दिये हैं, जब भी आप बोले हैं, तो आपका face smiling होना चाहिए, आप eye contact करें है, अपने group people के साथ, और आपका body language, body posture जो है, correct है, make sure आपका eye contact, या आपका thought process, explanation है, आपके assessors की तरफ नहीं होना चाहिए, because वह पहली आपको instruction देते हैं, कि आपको within the group discussion करना होता है, this means कि जब आप story बोल रहे होते हैं, तो आपको अपनी assessors की तरफ नहीं देखना होता है, ठीक है, तो यह मैंने आपको detail बता दिया, good story, group discussion के, PPDT के, OIR, अगर आप यह सब कुछ फॉलो करेंगे, जो मैं आपको बता रहे हूं, with more than 100 plus candidates, जिनके recommendations हुए है, and recently मैं आपको बता हूं, is 107 plus, more than 5 plus candidates, जो हमारे इंडिन नेवल को उन्होंने March के मंत में, 25th March को join करा है, उनके call-ups I heard, so with all this experience, I am telling you the fact, अगर आप इन चीजों को follow करेंगे, तो आप definitely अपना stage 1 वो clear करके जाएंगे, so being a recommended candidate, plus इतने सारे मेरे बच्चे रेकमेंड हुए है, and also the proud moment is that this is my brother, who recently got recommended, and he has joined Indian Naval Academy, so I am telling you the exact thing, जो face करते हैं candidates, जो वो experience करते हैं, फिर जो अपना वो feedback share करते हैं, तो यह सारी चीज़े में आपको बता रहे हैं, and all these things has helped us out, जब आप markets में बुक लेते हैं, तो एक ही बुक में basically आपको सारी चीज़े बताई जाते हैं, और वो books any number of candidates follow करते हैं, वही preconceived stories होती जो मैंने आपको बता हैं, यहां पे preconceived stories नहीं हैं, यहां पे सिर्फ आपको एक sample देने की कोशिश की गई है, और उसके बाद आपके own thoughts and processes को निकाला गया है, कैसे निकाला गया है and how do we work is, हम आपकी stories को individual check करते हैं, हम आपकी stories को basically और polish करते हैं, उस level तक लेके आते हैं, आपके अपनी personality को basically super impulse होने से बचाते हैं, जो usually maximum candidates करके जाते हैं and यही एक major reason है, कि why most of the candidates are not able to get screened in, क्योंकि उनके अपने thoughts होते ही नहीं हैं, तो अपने thoughts होना बहुत important है, हाँ, अपने thoughts में mistakes सरूर होती है, तो उन mistakes को हम verify करते हैं, हम help करते हैं आपको कि किस तरह से आपकी story, आपका picture, आपकी personality के साथ जाता है, and आप एक better story लिखके आ सकते हैं, तो यह correction इस psychology में, चाहे आप psychology test के लिए prepare कर रहे हो, चाहे SSB stage 1 के लिए prepare कर रहे हो, throughout her test के लिए मैं आपकी साथ हूँ, और मैं आपको guide and verify करती रहती हूँ, तो करना क्या है घर बैठके अराम से, किसी coaching की नहीं ज़र होता है, किसी extra book की नहीं ज़र होता है, घर बैठके अराम से, जब भी आप SSB के लिए short list होते हैं, अपनी preparation कर सकते हैं, चाहे वो आपकी stage 1 testing हो, stage 2 testing हो, यह complete course package है, SSB का, जिसमें आपको video lectures मिलेंगे, these are basically recorded lectures पहले, जो आपको सारी details देंगे, फिर आपको books मिलेंगी, जिसमें और आपको फिर pictures के साथ, अच्छे से explain किया है, samples दिया है, plus practice test दिया गया है, इसके बाद इसमें आपकी life classes भी include होते हैं, इंडिविजुल लेवल पे आप मुझसे बात कर सकते हैं, चाट कर सकते हैं, जहां पे आप अपनी problem शेर कर सकते हैं, जो कि usually coaching institutes में नहीं होता है, क्योंकि वहां पे इतने बड़े-बड़े batches होते हैं, तो individual attention में problem होती है, plus हार कोई अपनी personal problem सबके सामने share नहीं करना चाहता, detail strategy भी है, हर एक चीज का मैंने in detail, day wise plan बनाया है, explain कर रहा है, doubt clearing sessions है, medical guidance है, और जिस तरह से मैंने आपको complete session बता है, इसी तरह से आपको हर session जो है, वो मिलता रहेगा practice करने के लिए, तो I hope यह session आपके लिए useful रहा रहेगा, इसी तरह की और information के लिए आप subscribe कर सकते हैं, YouTube चानल Government Crackers का, जो कि ना आपको सिफ SSB interviews से related, बलकि defense के किसी भी field में अगर आप preparation कर रहे हैं, तो उसके लिए यह help करता है, download कर सकते हैं आप Government Crackers का app, जो कि available है Google Play Store, Apple Play Store पे भी और YouTube की इस वीडियो के नीचे description में भी आपका link available है, तो I hope यह session आपके लिए बहुत useful रहा होगा, आपको आप काफी चीज़े clear हो गई होगी, अब आप accordingly अपनी preparation स्टार्ट कर सकते हैं, अपने आपको judge कर सकते हैं, and you can judge best yourself की आप कितनी जादा preparation की आपको सरूरत है, so I will see you in the next session, till then Jai!